श्री राम जन्म भूमी के संबन्द में माननिय सर्वोच नियायले द्वारा इस देश की जनभावना आस्था एवं श्रद्धा को नियाय देने वाले निरणे का राष्ट्रिया स्वयम सेवक संग्ध स्वागत करता है दशकों तक चली लंबी नियायिक प्रक्रिया के बाद यहां विधी सम्मत अंतिम निर्णे हुआ है इस लंबी प्रक्रिया में श्री राम जन्म भूमी से संबन्दित सभी पहलूओं का बारीकी से विचार हुआ है सभी पक्षों के द्वारा अपने अपने दृष्टक्यों से रखे हुए तरकों का मुल्यांकन हुआ धैर्य पूर्वक्त इस दिर्ग मंधन को चलाकर सत्य व न्याय को उजागर करने वाले सभी न्यायमूर्थी तथा सभी पक्षों के अधिवक्ताओं का हम शत्शाह धन्यवाद तथा अभिनन्दन करते हैं इस लंबे प्रयास में अनेक प्रकार से योगदान करने वाले सभी सहयोग्यों वो बलिदानियों का हम कृतद्निता पुरवक्त स्मरण करते हैं निर्णे स्विकार करने की मनस्तिती भाईचारा बनाये रखते हुए पूर्ण सुव्यवस्था बनाये रखने के लिए सरकारी स्तर पर वो समाच के स्तर पर भी हुए सभी लोगों के प्रयास का भी हम स्वागत और अभिनन्दन करते हैं अत्यंत सयम पूरवक्त नियाय की प्रतीक्षा करने वाली भारती ये जनता भी अभिनन्दन की पात्र हैं इस निर्णे को जय पराजे की दुरुष्टी से बिलकुल नहीं देखना चाहिए सत्यव नियाय के मन्थन से प्राप्त निश्कर्श को भारत त्वर्ष के संपूर्ण समाज की एकात्मता वबंधुता के परिपोशन करने वाले निर्णे के रूप में देखना वो उपियों में लाना चाहिए संपूर्ण देशवासियों से अनुरुद है कि विधी और सम्विधान की मरियादा में रहकर सयमित और सात्विक रीती से अपने आनन्दों को व्यक्त करें इस विवाद के समापन की जिशा में सरवच्च न्यायले के निर्णे के अनुरूप परस्पर विवाद को समाप्त करने वाली पहल सरकार की और से शिग्रता पुर्वक होगी ऐसा हमें विश्वास है अतीत की सभी बातों को भुला कर हम सभी श्री राम जन्म भूमी पर भव्य मंदिर के निर्माण में साथ मिल जुलकर अपने कर्तव्यों का निर्वाह करें कुछ है पूछना तो जिसके हाथ में माईक उसका प्रश्वाण जी मेरा नाम रवीत रिपाठी है मैं जीन उच से हूँ मेरा सवाल यह है कि अब जब फैसला आ गया है तो राम जन्म भूमी जो नियास था जो काम कर रहा था उसका क्या होगा जो पत्थर वहां तरासने का काम चल रहा था क्या आप लोग सरकार दवारा यो ट्रस्ट बनाया जाएगा उसको यह वह सवापा जाएगा क्या होगा आगे की जाए वैसे वैसे उसके रास्ते निकलते जाएंगे उसमें कोई यही होना चाहिए वही होना चाहिए ऐसा आगराम ने नहीं किया है स्थान दिया है राम जन्म हुमी न्यास को सरकार को न्यास बनाने के लिए कहा है तो सभी को मिल जूलकर मंदिर बनाना है तो निकलेंगे रास्ते जो मुस्लिम जो भी है उनको जो यह दिया गया है पाँचेगर की जमीन जो इस सारे मिवादित भूमी और जो चर्चा के विशाय की जो रोग कि तो संग की भूमी का इसमें होगी कि जो बात आपने पहले भी कही है कि सारे लोगों को एक साथ मिलके इस सारे चीजों को आगे बढ़ाना चाहिए इसमें क्या आप कि भूह भी तो सुप्रीम रॉम्ग Extra नियुए है अच उसको कोनती स्विकार कर रहे है मैंने में विज्ञय एन शूभी के भाषन भी किया था कि ऐसे मामलों में जो ओकर मिलना होता है रात कहने करना हुश्हामानने कर रहे हैं आगे कि प्रोसेस चलेगे तब यह सारे प्रश्णा आएंगे जो भी है अन्तिम इस स्क्रेट्मेंट में जो हमने कहा है कि यह हमको जगड़ा विवाद अब समप्त कर ला है मुश्व नाम हमांशू है मैं आज तक से हूँ मेरा सवाल यह है इतने साल लगए इस परिक्रिया को करने में कुस दिन से संग और मुस्लिम संगठनों की तरफ से जो है वो कोशिश हो रही थी कि फैसले का स्वागत होना चाहिए जो भी आए उसको मानना चाहिए कि आपको नहीं लगता कि यह आपसी सहमती से भी बन सकता था अगर इस तरीकी की कोशिश पहले दोनों तरफ से की जाती दोनों पक्षों की मुझे लगता है वो पहले हुई थी किसी कारण नहीं सफल हो सकी इसलिए यहां से बाते चली नहीं तो अपनी सुख की जीवी का कौन दुख में डालना चाहता है जगडों में तो पहले प्रयास हुई होंगे तब तो मैं संग का अखिलबारती अधिकारी भी नहीं था इसल अब जी इस तरफ मैं विकास भधारिया हूं एबीपी नियूस से आपके दाइनी तरफ हाँ जब यह मंदेर और मजिब का विवाद चल रहा था उस दोरान जब भी मधिस्ता की बात होती थी तो यह का जाता था कि आयोध्या में ही किसी जगह पर मस्जिद भी बना दी है कि आप इससे सहमत है अब कोर्ट में जो बताया है उसका अध्यान करेंगे अर्थ वगरें लगाएं और वो तो हमको नहीं देनी है सरकार उसकी जमीन वगरता ही करेगी तो हमने कहा है कि विवाद को समाप्त करने वाली पहल सरकार की और से हो एक जगह पुजा भी चल रहे हो दुसरा भी हो रहा है इसको लेके हम लोग तो ठीक है हमारे मन में कोई दुविदा नहीं है समाच जलता है एक दुसरे पर यह बात समाप्त होनी चाहिए यह हमारी इच्छा थी वो पूर्णा होगी अब आगे की बात वो प्रक्रिया देख का था हरी हो या ज्याके भाहर हो कहां आप लोग कहां चाहते हैं अब क्या हम कुछ नहीं चाहते हैं सुप्रिम कोर्ट경 ने न्यरने दिया है न अब उसका विद्नवत निय्जे करने वाले हम तो मंदिर बनाएंगे मोहँंजी हम को कही से जमिन ला कर देनी में को रोड़त fantasy कार को सरकार सोची उसके मुझे उनको पूछी मोझे ओदेश सिंग्रा ना नियूजटे इन से जो काशी और मतुरा का जो विवाद है उस पे अप संग का क्या मत है और दूसरा आज भारत वर्ष में जितने भी मुस्लिम नागरिक है उनके लिए आपका क्या संदेश है मुस्लिम मुस्लिम नागरिकों के लिए क्या संदेश आपका और काशी मतुरा पर आपका क्या मत रहेगा नागरिक हिंदू मुस्लिम भारत के नागरिक भारत के नागरिक है तो अलग संदेश नहीं होते सब के लिए हम सब को मिलकर रहना है देश को बड़ा बनाना है यह सदा मेरे अखेल भारती अधिगारी बनने के पहले उसके कारण इस आंदोलों में एक संगठन के नाते संगच जुड़ गया वो एक अपवाद है अब आगे हम अपने मनुश्य निर्मान के काम में लग जाएंगे तो यह आंदोलों की विशय हमारी विशय नहीं रहते हैं इसलिए हम इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते महजी मैं अमित हो न्यूस 24 से आखरी अमित हो न्यूस 24 से एक सवाल है एक तो जफ्राइब जिलानी ने कहा है कि वह रिवीव प्रेटिशन डालेंगे जो सुप्रिम कोड का फैसला है दूसरी बात की जो बात अभी पूछी गई थी कि अयुद्ध्या के बाद क्या कासी और मतुरा वह आपके जिंडेब है उसको आप अगे बढ़ाएं पहले का उत्तर मैंने दे दिया है संगा अनोलंग करने वाला संगेटन नहीं है मनुष्य निर्मान करेंगा और दूसरी बात है कि उन्डों ने जो किया है उसके बारे में पिछे बहुत बहुत घन्यवाद आपको और बहुत जगह जाना पड़ेगा और यह साफ है बिलकुल जैसा वह निर्णे साफ है वैसे स्ट्रेट्मेंट भी साफ है कि अधन्यवाद तो कि अधन्यवाद अधन्यवाद